हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है motoroctane में आज फिर से। मेरा नाम है रचित हिरानी। अगर आप चैनल पे पहले बार आए और आज मैं आपको बताने वाला हूं अबाउट टॉप फाइव गाड़ियां जो आने वाली है 10 लाख के अंदर इसी साल। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनने वाला है आपके लिए। आप में से काफ़ी लोग हमसे कहते हैं कि कोई नई गाड़ियों पे बताओ जो आने वाली है इन द मार्केट. आज हम इन सब पे चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे किन गाड़ियों के लिए आपको रुकना चाहिए या नहीं। मेरे हिसाब से this is a very vital video जिन लोगों को नई गाड़ियां लेनी है। So what are we waiting for, शुरू करते हैं आज का सेशन। दोस्तों, इससे पहले कि मैं ये सेशन शुरू करूं, मुझे एक सवाल आने वाला है डेफिनेटली आपकी तरफ से कि टाटा एच बी एक्स इस साल लॉन्च होने वाली है या नहीं। तो उसका लॉन्च इस साल नहीं है, अगले साल में होने वाला है। इस साल के लॉन्चेस जो हैं उसमें काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं। द फर्स्ट प्रोडक्ट जो मैं आपके लिए कवर करना चाहता हूँ is from किया। किया का जो न्यू एसयूवी आने वाली है द Kia sonet, वो एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट रहने वाली है for the Indian car market. अब ये एक कॉम्पैक्ट साइज एसयूवी यानी कि अंडर फोर मीटर लेंथ वाली एसयूवी है जो सीधा कंपीट करेगी Maruti Brezza, Tata Nexon, Hyundai Venue, XUV three double O के साथ। इन टर्म्स ऑफ फीचर्स ये आपको बहुत कुछ ऑफर करेगी और ये वेन्यू के प्लेटफॉर्म पे ही बनाई जाएगी। वेन्यू के साथ इंजन्स भी इसके शेयर होंगे। सो, इसकी डायमेंशंस लगभग वेन्यू जैसे होंगे, in its somewhat exact dimensions तो नहीं पता, पर उससे बहुत पास रहेंगे। और जो गाड़ी दिखाई गई थी और एट द ऑटो एक्सपो, उसमें और जो गाड़ी लॉन्च होगी इसमें काफ़ी सारे रिजेम्बलेंस आपको डेफिनेटली दिखेंगे। देखो, किया जानी जाती है to make cars that are very close to the concept and the production version, और ये चीज़ इस गाड़ी में भी देखी जाएगी। So when you look at the, अगर आपको याद होगा किया ने जब ऑटो एक्सपो पे लास्ट टाइम दिखाई थी अपनी कॉन्सेप्ट कार और जब इसको सेल्टॉस के अवतार में लॉन्च किया था तो ऑलमोस्ट 80% गाड़ी वही थी। तो ये चीज़ अभी भी बरकरार रखी जाएगी and say about 70 to 80% of the car same रहेगी of this design. So in terms of features इसमें आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। पहले आपको बताते हैं फीचर्स क्या क्या आएंगे on this product. Touch screen system जो सेम वेन्यू वाला है, Android Auto, Apple CarPlay, connected car, so Kia का यूवीओ टेक्नोलॉजी आएगा इसमें, ब्लू लिंक आएगा, नॉट ब्लू लिंक, जो ब्लू लिंक Hyundai use करता है वो उसको किया कॉल्स it UVO, तो उसके सारे तैंतीस फीचर्स इसमें दे दिए जाएंगे। सनरूफ आएगा, छः airbags, ABS plus EBD, ESP, traction control, साथ में आपको लेदर अपहोल्स्ट्री भी दे दी जाएगी। Plus if that's not enough, rear AC vents and आपको uh, पीछे और फ्रंट दोनों के लिए चार्जिंग पॉइंट्स दे दिए जाएंगे। बूट स्पेस लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास होनी चाहिए of this vehicle. Ground clearance आप एक्सपेक्ट कर सकते हो क्लोज टू 190 mm, क्योंकि ये सेम आप देखेंगे वेन्यू में भी वही सिमिलर है। इन टर्म्स ऑफ इंटीरियर्स, इसके इंटीरियर्स ज़्यादा स्पोर्टी रहेंगे। अब वेन्यू ऑलरेडी स्पोर्टी दी हुई है, but Kia will be a lot more sportier than this in terms of everything on the inside. और किया के जो इंटीरियर्स है they look lot more cooler. So ये चीज़ आप वो सेम कैरेक्टर किया का नोटिस करोगे on the Kia Sonet as well. Engines में आपके पास तीन इंजन आएंगे। पहला इंजन जो आएगा वो है 1.2 लीटर का पेट्रोल, ये 5 स्पीड मैनुअल के साथ आएगा और 80-85 bhp तक का पावर बनाएगा। दूसरी इंजन जो आने वाली है is the 1 litre turbo petrol, इसमें आपको मिलने वाला है 120 ब्रेक हॉर्स पावर। ये 6 स्पीड मैनुअल एंड 7 स्पीड डीसीटी के साथ आएगी। और तीसरा इंजन जो आएगा will be the 1.5 litre diesel. इसमें भी आपको दो ट्रांसमिशन आएंगे, एक रहेगा six speed manual and there will be a 6 speed automatic या 7 स्पीड डीसीटी। उस पर अश्योरिटी नहीं है, but there is definitely going to be an automatic diesel Kia की तरफ से। तो Kia definitely will offer something extra Hyundai से ज्यादा in its fleet and this is what it will be. दोनों तीनों राजर इंजन जो आने वाले हैं will be BS6 और इनका अगर मैं आपको प्राइसिंग अप्रॉक्सीमेटली अनुमान बताऊं तो ये 8 लाख ऑन रोड से शुरू होंगे और ये जाएंगे लगभग 12 से 13 लाख रुपए तक। अगर ऑटोमेटिक डीजल टॉप एंड तक आता है then may be 15 तक जा सकता है costing. So Kia seems to be an interesting player and ये रहेगा हमारा नंबर 1 प्रोडक्ट जो हम रिकमेंड करेंगे to wait for in this year. दूसरा प्रोडक्ट जो इंटरेस्टिंग आने वाला है is from Hyundai. Hyundai लाने वाला है the new updated Verna. अब ये भले ही फेसलिफ्ट गाड़ी है पर इसमें जो चेंजेस किए जाएंगे they will be mind boggling. So absolute changes जो कर दिए जाएंगे गाड़ी में बहुत बेहतरीन लगेगी and this will be one of its major highlights. तो इसको नया फ्रंट ग्रिल का डिजाइन मिलेगा, it will get a new set of headlamps and this will what change the overall upcharge. काफी लोग कह रहे हैं कि सोलारिस आएगी जो रशिया में है या चाइना वर्जन आएगा वर्ना का, somewhere it will fall in between the two और इसकी डिजाइन पे काफी ध्यान दिया जाएगा फ्रॉम Hyundai. रियर भी चेंज कर दिया जाएगा इस गाड़ी का क्योंकि जो करंट वर्ना है is based on the older styling और जो नई एलांट्रा है समझो उसके डिजाइन लैंग्वेज पे इसके रियर को बना दिया जाएगा। इंटीरियर्स को भी ऑलमोस्ट पूरा चेंज किया जाएगा, new steering wheel, new instrument cluster, there will be an update on the centre console as well. तो फीचर्स में काफी चेंजेस किए नहीं जाएंगे बट डिजाइन एस्पेक्ट पे ज्यादा ध्यान दिया जाएगा in the Verna. So projector headlamps, day time running LEDs, LED tail lamps, Sunroof, ventilated seats, connected cars technology, air purifier, rear AC vents जैसे फीचर्स इस गाड़ी में आएंगे। I am expecting 360 camera भी वर्ना को मिल जाना चाहिए from what I understand. So in terms of features Hyundai काफ़ी तैयार है to give it a big boost. जो इंजन्स आते हैं पेट्रोल और डीजल, उसमें भी चेंजेस आएंगे। तो अब 1.4 लीटर टर्बो पेट्रोल आएगा and there will also be a 1.5 litre petrol engine, और तीसरी इंजन रहेगी द 1.5 लीटर डीजल जो लगभग 120, 115 bhp तक का पावर बनाएगी। तीनों इंजन में आपको 6 स्पीड मैनुअल मिलेगा और तीनों में एक एक अलग टाइप के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी दे दिए जाएंगे। So Hyundai is ready for the next set of cars और वर्ना उनकी तैयार है to take on the new generation Honda City as well. तो इसकी प्राइसिंग रहेगी लगभग से फ्रॉम 9 लाख रुपीस टू 15 या 16 लाख रुपीस ऑन रोड की बात कर रहा हूं मैं, नॉट एक शोरूम। और वहीं पे अब मैं होंडा सिटी की बात की तो होंडा सिटी एक और एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है and becomes a product number 3 of expected launches. ये गाड़ी will be an all new car, बहुत ज़बरदस्त दिखती है मुझे, ये काफ़ी ज़्यादा मच्योर लगती है than before and this is one of the highly awaited sedan of the year. Honda City में आपको काफ़ी फीचर्स मिलेंगे, स्पेस अच्छी मिलेगी, क्वालिटी अच्छी आती है and then of course Honda हर बार जानी जाती है एक ऐसा प्रोडक्ट लाके जो गेम चेंज कर देती है in the City. So last generation City जब आई थी उसने सारे फीचर्स दे दिए थे, ऐसी स्पेस दे दी थी जो सबको पीछे छोड़ दिया एंड इस बार भी होंडा से हमें वही एक्सपेक्टेशंस है। फीचर्स होंडा भरपूर देगी, स्पेस और ज़्यादा बेहतर हो जाएगी than even last time and even जो आपका ड्राइव है, राइड क्वालिटी है, दैट विल बी बेटर. जो हमने अमेज में देखा था कि होंडा ने राइड क्वालिटी पे काफ़ी ध्यान दिया है, वो सेम चीज़ इंप्लीमेंट की जाएगी ऑन द सिटी पर, उसको और एम्पलीफाई कर दिया जाएगा। So Honda City definitely is the highly awaited launch of the year. 1.5 litre petrol इसका is the best engine in the segment. 1.5 litre petrol में इससे बेटर नेचुरली एस्पिरेटेड कोई नहीं है आज के तारीख में। डीजल इंजन भी इसमें 1.5 लीटर डीटेक है जो बहुत ही ज़बरदस्त है। Honda will offer 6 speed manual on both the engines और CVT भी ऑफर कर दिया जाएगा। ये पहली गाड़ी रहेगी इन दिस सेगमेंट जिसको डीजल CVT मिलेगा and Honda should offer 100 bhp on the CVT from what I understand. Paddle shifters भी रहेंगे on the petrol version. Diesel पे I am not sure कि पैडल शिफ्टर्स आएंगे या नहीं, but Honda is definitely going to kill this segment और ये हमेशा से उनकी बेस्ट सेलर रही है और अभी भी आके वही प्रूव करने वाली है। ये गाड़ी को थाईलैंड में ऑलरेडी दिखा दिया गया है, इसके इमेजेस हम आपको दिखा सकते हैं, इंटीरियर्स भी रिवील हो गए, so there is nothing much to hide. पर इसमें इंडिया फ्लेवर एक ऐड किया जाएगा फ्रॉम होंडा जो इसे बहुत ही स्पेशल बना देगा। इसकी कीमत भी आठ, साढ़े आठ लाख से पंद्रह, सोलह या सत्रह लाख तक जा सकती है, डिपेंडिंग टॉप एंड कितने तक एक्सटेंड होता है। पर होंडा का इस बार फोकस ज़्यादा पेट्रोल इंजन पे रहेगा than the diesel engine for sure. ये सारी बी एस सिक्स इंजन आने वाली है because that is what the flavour will be needed, it will be a compulsion. Uh, six airbags, ABS plus EBD, 16 inch wheels, uh, touchscreen system, Android Auto, Apple CarPlay, reverse parking camera, maybe 360 camera also, uh, massive sunroof. तो होंडा सिटी में आपको भरपूर फीचर्स मिलने वाले हैं। Just get excited for it. April में इसका लॉन्च है, मार्च में आपको हमसे इसका डिटेल रिव्यू मिल जाएगा। तो ये रहे तीन मॉडल्स अभी तक जो हमने आपके लिए कवर किए। द फोर्थ मॉडल जो मैं आपके लिए कवर करना चाहता हूं is again something interesting. Nissan उतरने वाला है in the SUV segment in Brezza, Nexon और XUV three double O के कॉम्पिटिशन में, रादर मैं उसको कहना चाहूँगा। और ये उनकी एक और एक न्यू एसयूवी रहेगी। इसका फिलहाल कोड नेम इज EM2 और ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट बनने वाला है for the Indian car market. In terms of features ये बहुत कुछ ऑफर कर सकता है आपके लिए, but I am still going to say कि हैंग ऑन, इसका लॉन्च दिवाली में होने वाला है। इसमें आपको वन लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन आएगा और साथ में इसमें आपको जो डिज़ाइन एस्पेक्ट रहेगा वो समवॉट किक से डिराइव्ड रहेगा। That means it will be something really good looking.
और साथ में ये कहूँगा कि पांचवा प्रोडक्ट जो है वो रेनो का ही एसयूवी है, HBC, जो सेम फैमिली और सेम प्लेटफॉर्म पे आएगा with the same engine, but looks अलग रहेंगे, फीचर्स दोनों के ऑलमोस्ट सेम रहेंगे।
टुवर्ड्स द एंड मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि जो रेनो और निसान की एसयूवीज है दोनों सेम प्लेटफॉर्म CMF-A पे बनाई जाएगी और इनमें जो फीचर्स आएंगे काफ़ी हद तक सिमिलर रहेंगे, बट डिज़ाइन अलग रहेगा, इंटीरियर लुक काफ़ी अलग रहेगा। So that's all we have for right now for you. अगर इतना वीडियो देखा है, give a big thumbs up guys. मैं आप तक काफ़ी एक्साइटिंग इन्फॉर्मेशन हर बार पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं and this is one more video for you. मिलेंगे कल फिर से with an all new video. Take care, drive safe और हाँ, कुछ भी सवाल हो प्लीज कमेंट में पूछ लो यार, उनके जवाब मैं आप तक जल्द से जल्द पहुंचाऊंगा। Take care, bye.